Hey everyone, very welcome in our YouTube channel Social Classes 10 and 12. So मेरे प्यारे भाई बहन आप सब कैसे हैं? आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे हैं। सो, आज हम हमारे class tenth geography resource and development का part सिक्स कंप्लीट करवाएंगे और part सिक्स पढ़ेंगे। ओके, सो बिना किसी देरी किए चलो शुरू करते हैं। एंड पहले पहले प्लीज़ सब्सक्राइब our channel, थोड़ा प्लीज़ यार सपोर्ट करो, तुम लोगों का सपोर्ट यार बहुत ज़रूरी है। मैं तुम लोगों के लिए twenty four into seven dedicated हूँ। Please subscribe our channel. So let's start. So आज हम इस वीडियो में land degradation and conservation measure को पढ़ेंगे। ओके, आप समझिए land degradation that means हमारा जो land है वो क्या होता है, दिन ब दिन ख़राब होता जा रहा है। आप कहेंगे land ख़राब हो रहा है, land ख़राब हो रहा है, डैमेज हो रहा है और ख़त्म हो रहा है। आप कहेंगे land कैसे ख़राब हो रहा है? देखिए land बहुत तरह से ख़राब होता है, ये हम डिस्कस करेंगे और इसको कैसे ठीक करना है वो भी हम इस टॉपिक में डिस्कस करेंगे। ओके, जैसे कि हम सबको पता है हम land के ऊपर रहते हैं, हमारा जो खाना होता है, फूड, शेल्टर, क्लॉथिंग सब land से ही आता है। हम सब्जी लगाते हैं, हमारे कृषक जो है, हमारे जो एग्रीकल्चर लेबरर्स है वो सब्जी लगाते हैं, सब्जी हम हमारे घर में आता है। ओके, सो 95% land में तो वो होता है जहाँ पे हम रहते हैं, ओके, वो होता है। बट ये land क्या होता है, डे बाय डे डिग्रेडेशन हो रहा है। वो जो अच्छा land है, जो फर्टाइल land है, वो डिक्री डिक्रीज़ हो रहा है। क्यों हो रहा है? ये भी हमारे वजह से ये हो रहा है, ये भी हम ह्यूमन बींग्स की वजह से हो रहा है। हम ह्यूमन बींग्स क्या है ना, पता मतलब हमको पता है और या नहीं पता है, जानते अजानते हम क्या करते हैं, हम पूरा अपना land जो है, हमारा जो एग्रीकल्चर सिस्टम है, हम उसको डैमेज कर रहे हैं यार। देखो, some human activities like deforestation, लोग क्या करते हैं, लोग अपने लालच के लिए, लोग अपने ग्रीड्स के लिए क्या करते हैं, पेड़ों को काटते जाते हैं, बहुत सारा पेड़ काटता है। बिजनेसमैन जो काठ का बिजनेस करता है वो क्या करता है, जो वुड का बिजनेस करता है वो क्या करता है, वुड के ट्री को काट लेता है, काट के बेचता है, वो बहुत पैसा मिलता है उसको। उसके बाद ओवर ग्रेजिंग, ओवर ग्रेजिंग मतलब एक ही land पर जो, जो जितना सपोर्ट करता है उससे ज़्यादा फर्टिलाइज़र यूज़ करना, उससे ज़्यादा एग्रीकल्चर करना, उसको ओवर ग्रेजिंग कहते हैं। उसके बाद माइनिंग, माइनिंग की वजह से भी क्या होता है यार, वो जैसे खोदते हैं ऐसे उस जगह पे अगर जैसे कि फॉर एग्जांपल पेट्रोलियम का माइनिंग किया तो वहाँ पे तो एग्रीकल्चर होने से रहा। सो ऐसे करके कुछ ह्यूमन एक्टिविटीज़, हमारी कुछ एक्टिविटीज़ की वजह से क्या होता है, हमारा land degradation होता है, हमारा land ख़राब होता है, जिसकी वजह से हम इस land को दोबारा यूज़ नहीं कर सकते। ओके, यहाँ पे देखिए जस्ट कुछ नहीं, कुछ एग्जांपल लिया गया है, जैसे कि कुछ कुछ जगह पे कैसे कैसे land degradation हो रहा है, वो land कभी यूज़ नहीं हो सकता। ओके, सो ये था हमारा land degradation. आपको समझ आया land कैसे ख़राब हो रहा है, हमारे ही कुछ एक्टिविटीज़ की वजह से land हमारा क्या हो रहा है, डैमेज हो रहा है। अब देखिए उसके बाद there are the measures to solve the problem. Okay, देखिए ज़िंदगी में एक बात याद रखिएगा, प्रॉब्लम है मतलब उसका सोल्यूशन भी है, अगर प्रॉब्लम है सोल्यूशन ज़रूर है। सो कुछ स्टेप्स, ओके, जो क्या करता है जिससे की वजह से हम हमारा जो ये प्रॉब्लम है land degradation वाला, वो प्रॉब्लम हम सॉल्व कर सकते हैं by following this step. There are the many ways to solve problems like land degradation. Okay, so land degradation solve करने का बहुत सारा प्रॉब्लम। पहला है afforestation and some proper management of the grazing to health extent. Okay, पहला काम हमको जो करना है, हमको ज़्यादा से ज़्यादा एफोरेस्टेशन करना है। एफोरेस्टेशन मतलब प्लांट्स लगाने हैं। ओके, वो कुछ भी हो सकता है, वो आप आम का पेड़ लगाइए, वो आप कुछ फ्रूट्स लगाइए, कुछ वेजिटेबल लगाइए, कुछ और पेड़ लगाइए, जिससे आपका इकोनॉमी भी ग्रोथ है। साइमल्टेनियसली क्या हो रहा है, आपका जो ऑक्सीजन लेवल है वो भी बढ़ रहा है और एनवायरनमेंट भी अच्छा हो रहा है। ओके, सो एफोरेस्टेशन एक अच्छा प्लानिंग है। दूसरा है जो proper management of the grazing, that means जो आप एग्रीकल्चर करते हो उसमें उतना फर्टिलाइज़र यूज़ मत करो, उतना कुछ यूज़ मत करो जिसकी वजह से आपका पूरा लैंड ख़राब हो रहा है। ऐसा कुछ मत किया करो यार, तो पूरा ख़राब हो जाएगा। उसके बाद हमारा जो आता है वो क्या आता है वो देखिए, planning and the shelter and the plans. Okay, planning करना चाहिए कि कैसे कैसे लैंड यूटिलाइज करें, कैसे कैसे सस्टेनेबिलिटी लाया जाए। Okay, proper management of the waste land. Okay, जो वेस्ट लैंड है, आप देखिए बहुत सारा लैंड है जहाँ पे कोई एग्रीकल्चर नहीं हो रहा है प्रेजेंटली, कुछ नहीं हो रहा है, उस वेस्ट लैंड को कैसे आप ठीक कर सकते हैं नेचुरली, वो तरीका आपको ढूंढना पड़ेगा। आपको पॉल्यूशन मोस्ट इंपॉर्टेंट, आपको जो पॉल्यूशन है पॉल्यूशन को रिड्यूस करना पड़ेगा। आप देखिए जैसे लैंड पॉल्यूशन हो रहा है आपका, जैसे आपके लैंड पे कचरा फेंक रहा है, प्लास्टिक फेंक रहा है, जो थाउजेंड्स ऑफ ईयर लगता है डिकम्पोज होने में। ओके, सो वो प्लास्टिक को हम ना फेंक के वो जो वेस्ट लैंड है उस लैंड का हम यूटिलाइजेशन कर सकते हैं। ऐसे बहुत सारे मेजर्स जो हम कह सकते हैं जिस पर हम कर सकते हैं। तो इस पर डायरेक्ट क्वेश्चन हो सकता है कि लैंड जो ख़राब हो रहा है उसको कैसे हम ठीक करें। ओके, अब यहाँ पे हम पढ़ेंगे soil as a resource. Okay, अब देखिए बुक को, बुक के परे, बुक के ऊपर उठ के हम देख सकते हैं कि हमारा जो रिसोर्स है सॉयल है। ओके, जो सॉयल क्या है, सॉयल एक रिसोर्स है। आप कहेंगे कैसे रिसोर्स है, सॉयल से ही हमको सब कुछ मिल रहा है। हम सॉयल के ऊपर रह रहे हैं, ये तो बेसिक हमको पता चल गया कि हम सॉयल के ऊपर रह रहे हैं, हमारा सॉयल के ऊपर हमारा घर है, हम सॉयल के ऊपर रहते हैं। ओके, हमारे जैसे बहुत सारे लोग वर्ल्ड में जो है वो कहाँ रहते हैं, सॉयल के ऊपर रहते हैं। ओके, सो सॉयल के ऊपर ही सब कुछ हो रहा है, उनका नहाना धोना, खाना, सोना, पीना, रहना, फेस्टिवल्स, पूजा, उसके बाद जो जितना भी हो रहा है उसका सब हो रहा है कहाँ पे, सॉइल के ऊपर हो रहा है। वहाँ सॉइल छोड़ के वहाँ कहीं और नहीं हो रहा है। ओके, मिट्टी के ऊपर हो रहा है। आप रहेगा, आप आसमान में रहते हो नहीं रहते हो, आप मिट्टी के ऊपर रहते हो। आपके जो आम खाते हो, आम का सीज़न चल रहा है, आम खा रहे हो, वो क्या आसमान से तोड़ रहे हो, वो पेड़ से तोड़ रहे हो, पेड़ कहाँ है, पेड़ मिट्टी पे है। ओके, सो ऐसे ही जो सॉइल है वो हमारा रिसोर्स है। अब यहाँ पे बताया गया है सॉइल का फॉर्मेशन, सॉइल कैसे फॉर्म होता है, सॉइल रॉक से फॉर्म होता है। आज से लाखों करोड़ों सालों पहले जब हमारा अर्थ लावा था, ओके, तब धीरे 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 पानी आया, ऐसा हुआ, ऐसा होते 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 वो रॉक जो है ना, रॉक से सॉइल फॉर्मेशन होता है। आप देखिए यहाँ के सॉइल का जो लेयर है, यहाँ पे सॉइल को चार लेयर पे डिवाइड किया गया है। देखिए ये जो अपर है वहाँ पे हमारा सारे पेड़ पूर होते हैं, सारे होते हैं। ओके, और नीचे में एकदम पूरा रॉक रॉक हुआ है। ओके ओके, आपको समझ आ गया। सो यहाँ पे यही डिस्कशन किया गया है और कुछ ज़्यादा नहीं। ओके, सो आप देख सकते हैं soil are the equally important, soil consist of the very organic. Okay, soil important है। ओके, सॉइल पे ही सब कुछ होता है। सॉइल का, सॉइल का बहुत डिफरेंशिएट होता है, हम सॉइल को भी डिफरेंट लेयर में होता है। जब आप बड़े क्लास में जाएंगे सो सॉइल के बारे में आप बहुत अच्छे से पढ़ेंगे। ओके, सो इसमें तो, अ, जब आप कॉलेज में डिग्री करेंगे तो इसमें तो डिफरेंट उसका कैटेगरी भी है, आप जो डिस्कस कर सकते हैं। ओके, मतलब उसका, उसका कोर्स है सॉइल का, सॉइल के लिए। ओके, हम्म, ओके, आप समझ गए। सो इस वीडियो में इतना ही। हमारे नेक्स्ट वीडियो में ये चैप्टर हम पूरा कंप्लीट कर देंगे। इस चैप्टर में कुछ पेंडिंग नहीं रहेगा, ये चैप्टर पूरा खत्म हो जाएगा। सो तब तक के लिए प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब और चैनल को देर मत कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, आपका सपोर्ट हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। नेक्स्ट वीडियो में हम क्लासिफिकेशन ऑफ सॉइल पढ़ेंगे और ये चैप्टर को पूरा कंप्लीट कर देंगे। तब तक के लिए thank you, thank you very much. अगर आपको कुछ समझने में प्रॉब्लम हुआ, कुछ प्रॉब्लम हुआ, आप हमको कमेंट में ज़रूर बताइए, और अगर कुछ प्रॉब्लम हो सकता है हो गया आपको तो हमको बताइए, हम आपके लिए twenty four into seven dedicated है। तब तक के लिए thank you, thank you very much, good bye.